माननीय मुख्यमंत्री जी का नारा था, बदलो सरकार पाओ अधिकार, और जो भी होमगार्ड के जवान अपने साथ हो रहे शोषण के खिलाफ आवाज़ उठाता है उन पर कार्रवाई कर दी जाती है। खुद मुख्यमंत्री जी के पिताजी माननीय आदरणीय श्री शिबू सोरेन जी भी एक गृहरक्षक रह चुके हैं, तो आखिर फिर गृहरक्षक के साथ दोहरी नीति क्यों किया जा रहा है? ऐसा आंदोलन होगा जैसा पारा शिक्षक ने भी नहीं किया था, वैसा आंदोलन हम लोग खड़ा करेंगे।
नमस्कार, News Wing में आपका स्वागत है। मैं हूं रफ़ी समी। जैसा कि एक बार फिर से होमगार्ड के जवानों ने सरकार के खिलाफ, वादा खिलाफी के खिलाफ आवाज़ बुलंद करना शुरू कर दिया है। जी हां, आज होमगार्ड जवान पूरी तरह से काला बिल्ला लगा करके विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं और आज इसलिए कर रहे हैं क्योंकि होमगार्ड आज स्थापना दिवस है। हमारे साथ मौजूद है प्रदेश महासचिव राजीव तिवारी जी, जो लगातार आवाज़ बुलंद करते चले आए हैं और इस बार जिस तरह से काला बिल्ला लगा करके पूरे होमगार्ड के जवान आंदोलन कर रहे हैं, आखिर क्यों? क्योंकि कई बार आप लोगों ने आंदोलन किया, कई बार सरकार भी या सरकारी महकमे ने आपसे मुलाकात की, तो क्या अब तक आपकी मांगें पूरी नहीं हुई है?
हम लोग माननीय मुख्यमंत्री महोदय का जिंदाबाद भी किए थे मोराबादी में दो माह पूर्व। चूँकि माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने चुनाव से पूर्व वादा किया था कि आप सभी लोग मेरी सरकार बनाइए, जैसे ही मेरी सरकार बनेगी मैं होमगार्ड जवानों को समान करना, समान वेतन का लाभ भी दूंगा और सभी होमगार्ड जवानों की ड्यूटी नियमित कर दूंगा। परंतु जो उन्होंने वादा किया उस वादे के अनुरूप अब तक हमारी मांगें पूरी नहीं हुई। इन मांगों को लेकर आप सभी मीडिया बंधुओं को पता है कि विधानसभा के समक्ष लगातार पैंतीस दिन का आंदोलन चला था, वो भी कोरोना के जब बड़ा प्रकोप बढ़ा हुआ था उस समय। उस दौरान भी सरकार के प्रतिनिधि से वार्ता हुई। वार्ता के दौरान उन्होंने हमारी एक मांग पूरी की, जिसमें उन्होंने आदेश पारित किया था कि जितने भी सरकारी विभाग में होमगार्ड जवान को प्रतिनियुक्त किया जाएगा, परंतु वो भी आदेश जो है कि केवल कागज में ही सीमित रह गया। अभी आपका जो है कि रिम्स देख लीजिए, एक बड़ा संस्थान है जहां होमगार्ड जवान सैकड़ों की संख्या में वहां लग सकते हैं, परंतु वहां पर प्राइवेट सुरक्षाकर्मी से कार्य कराया जा रहा है। साथ ही समान कार्य समान वेतन का जो आदेश है, माननीय सर्वोच्च न्यायालय, माननीय झारखंड उच्च न्यायालय के द्वारा भी कहा गया कि होमगार्ड जवानों समान का समान वेतन का लाभ दीजिए। कोर्ट के आदेश के बावजूद भी सरकार पूरी नहीं कर रही है और जो सरकार ने वादा किया उसके बाद भी वो पूरे नहीं कर रहे हैं। तो आज चूंकि आज होमगार्ड का आज स्थापना दिवस है और आज हम लोग इसलिए काला बिल्ला लगाकर विरोध कर रहे हैं, सरकार तक अपनी बात पहुंचा रहे हैं, क्योंकि होमगार्ड का जो स्थापना किया गया था, परंतु होमगार्ड का जो स्थापना किया गया, लेकिन होमगार्ड के जवान जो है आज़ाद भारत में एक गुलाम सिपाही की तरह बनकर रह गए हैं। गुलामी की तरह उनके साथ व्यवहार होता है, उनका शोषण होता है और जो भी होमगार्ड के जवान अपने साथ हो रहे शोषण के खिलाफ आवाज़ उठाता है उन पर कार्रवाई कर दी जाती है। तो इन्हीं सब बातों को लेकर आज हम लोग जो है कि काला बिल्ला लगा पूरे झारखंड में होमगार्ड के जवान जो है काला बिल्ला लगा ड्यूटी कर रहे हैं। और विगत उन्नीस दिसंबर को पूरे राष्ट्रीय स्तर पर आंदोलन होने जा रहा है स्वयंसेवी कानून को हटाने के लेकर लाल रामलीला मैदान में, राजधानी दिल्ली में।
तो रामलीला मैदान में भी झारखंड के जो होमगार्ड है वो अपनी भागीदारी देंगे।
हाँ, निश्चित रूप से यहाँ से भी जाएंगे, लेकिन पूरे जवान ड्यूटी का बहिष्कार नहीं करेंगे। जो जवान ड्यूटी में बैठे हुए हैं वही जवान लोग जाएंगे। अभी अभी होमगार्ड के जवान झारखंड में उन्नीस हज़ार होमगार्ड के जवान हैं, परंतु मात्र दस हज़ार होमगार्ड जवान को ड्यूटी मिलती है, नौ हज़ार जवान बैठे रहते हैं। वैसे बैठे जवान जो है कि वह राजधानी दिल्ली में जाकर आंदोलन में शामिल होंगे।
क्या लगता है जो आप लोग लगातार मांग कर रहे हैं, आंदोलन कर रहे हैं, वाकई में पिछले बार भी देखा गया कि आप लोग लंबे समय तक विधानसभा के सामने भी आंदोलन आप लोगों ने किया, कई ये चीज़ें भी झेली, क्यों सरकार नज़रअंदाज कर रही है?
यही तो सोचने वाली बात है कि माननीय मुख्यमंत्री जी का नारा था बदलो सरकार पाओ अधिकार, तो झारखंड के होमगार्ड जवानों ने माननीय मुख्यमंत्री महोदय के नारे से प्रेरित होकर, उनके वादे से प्रेरित होकर सरकार तो बदल दिया, परंतु जो अधिकार मिलना चाहिए था झारखंड राज्य के होमगार्ड जवानों को, अब तक वो अधिकार नहीं मिला। हम लोग अपने अधिकार को लेने के लिए हमेशा शांतिपूर्ण तरीके से अपनी मांगों को सरकार तक पहुंचाए हैं। कभी भी हम लोगों ने हंगामा नहीं किया, संवैधानिक रूप से हम लोग हमेशा अपना आंदोलन किए। कुछ दिन पूर्व जो है पूरे झारखंड राज्य के होमगार्ड जवान एक जगह जुटे मोराबादी मैदान में और जोरदार ढंग से माननीय मुख्यमंत्री महोदय का जिंदाबाद का नारा लगा, लगाते हुए हम लोग मुख्यमंत्री महोदय से मिलना चाहते थे, परंतु मुख्यमंत्री महोदय से मिलने नहीं दिया गया। आखिर ये हम लोग समझ में नहीं आता है कि जो होमगार्ड के जवान इतने दबे कुचले हैं, खुद मुख्यमंत्री जी के पिताजी माननीय आदरणीय श्री शिबू सोरेन जी भी एक गिरक्षक रह चुके हैं, तो आखिर फिर गिरक्षक के साथ दोहरी नीति क्यों किया जा रहा है? एक और सिपाही को तेरह माह का वेतन दिया जा रहा है, वहीं होमगार्ड जवान को कोर्ट के आदेश होने के बावजूद होमगार्ड जवानों को समान कार्य का समान वेतन का लाभ नहीं दिया जा रहा है। एक बात और मैं कहना चाहूँगा, माननीय मुख्यमंत्री जब पिछले बार मुख्यमंत्री बने थे उस समय एक आदेश उन्होंने पारित किया था कि जब भी होमगार्ड की बहाली होगी पचास परसेंट सीट महिलाओं को रिजर्व होगा। आज होमगार्ड की बहाली हो रही है, महिलाओं को पचास परसेंट आरक्षण जरूर मिल रहा है, परंतु ड्यूटी उस अनुपात में उन्हें नहीं मिल रही है, जिस कारण उन्हें दर दर की ठोकरें खानी पड़ रही है, काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, वो कई तरह का शोषण भी उनके साथ हो रहा है, परंतु वो आवाज़ इसलिए नहीं उठाती हैं कि जो भी इस विभाग में आवाज़ उठाया उसे डिसमिस कर दिया गया, उसके ऊपर फर्जी केस कर दिया गया।
क्या लगता है, आज तो किला काला बिल्ला संकेत है, इसके बाद भी जो उन्नीस हजार आपकी आबादी है, तादाद है, पुरजोर आंदोलन के लिए तैयार हो जाएगी?
इस बार आंदोलन उग्र आंदोलन होगा, ऐसा आंदोलन होगा जैसा पारा शिक्षक ने भी नहीं किया था, वैसा आंदोलन हम लोग खड़ा करेंगे। अभी चूंकि राष्ट्रीय स्तर पर आंदोलन होना है उन्नीस दिसंबर को दिल्ली में, इसलिए हम लोग अभी दिल्ली जा रहे हैं। दिल्ली से आने के बाद पूरे झारखंड के जितने भी प्रतिनिधि हैं सभी एक जगह बैठेंगे और बैठकर जोरदार रणनीति बनेगी। परंतु मुझे ऐसा लगता है कि माननीय मुख्यमंत्री महोदय पास हमारी आवाज़ पहुंचेगी तो वो जरूर हमारी मांगों को पूरा करेंगे। अब देखना है ये मांग कब तक पूरी होती है, क्योंकि अब हमारे झारखंड राज्य के होमगार्ड जवानों का सब्र का बांध टूट चुका है। एक बात और मैं कहना चाहूँगा, होमगार्ड जवानों से ड्यूटी करा लिया जाता है परंतु उनके मानदेय का भुगतान नहीं होता है। उदाहरण स्वरूप कोरोना, कोरोना जैसा ड्यूटी भी होमगार्ड जवानों ने किया, परंतु उसके भत्ते का भुगतान कई जिलाओं में अभी तक नहीं हुआ है। पंचायत चुनाव ड्यूटी भी जवानों ने किया, उसके भत्ते का भुगतान नहीं हुआ है। अगर होमगार्ड जवान से ड्यूटी कराया तो उसके भत्ते का भुगतान समय से क्यों नहीं किया जाता है? यह भी एक गंभीर प्रश्न है, इसे झारखंड के मुख्यमंत्री महोदय को सोचना चाहिए।
तो वाकई में आपने सुना कि झारखंड में लगभग उन्नीस हजार होमगार्ड जवान की तादाद है, जिसमें महज दस हजार ही होमगार्ड के जवान को ड्यूटी मिलती है, बाकी के बैठे रहते हैं। और साफ कहना है कि आज काला बिल्ला लगा करके एक संकेतिक विरोध प्रदर्शन किया है। इसके बाद भी अगर सरकार की अब नींद नहीं टूटती है, सरकार इनकी मांगों को पूरा नहीं करती है, तो ऐसा आंदोलन देखा जाएगा झारखंड में जो आंदोलन किसी ने नहीं किया है। बहरहाल देखने वाली बात होगी कि इनकी मांगों को लेकर सरकार कितनी गंभीरता पूर्वक कदम बढ़ाती है या फिर एक बार हेमंत सरकार को होमगार्ड के जवान के विरोध प्रदर्शन देखने को मिलती है। सहयोगी धर्मेंद्र के साथ Rafi Sami, news wing, Ranchi.
Tufcon XT6।
Hundred H C R T M T rebar. अब इंडिया बनेगा एक्स्ट्रा टफ।